Love infinite channel में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मैं लक्ष्मी आज आपके सामने लेकर आई हूँ twin flame sacred marriage यानी कि cosmic marriage के बारे में बताने के लिए। जैसा कि आप पहले से ही जानते हैं, cosmic marriage आपकी फिफ्थ डायमेंशन में होती है। I mean to say that it has been done in fifth dimension और five D. You literally know that you are in twin flame journey. आप पहले से ही जानते हैं कि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं या आप एक cosmic marriage में हैं। आप एक दूसरे की सोल को अनकंडीशनली लव करते हैं। एक बार फिर से यहाँ पर बता देती हूँ कि ये मैन एंड वुमन की कोई मैरिज नहीं है। cosmic marriage का मीन्स यही है कि आपका सोल कनेक्शन एक अनकंडीशनल लव पर है, एक दूसरे से जुड़ाव है, जो कि पहले कई सालों से, पिछले कई जन्मों से चला आ रहा है। तो अगर आप दोनों पिछले कई जन्मों से चले आ रहे हैं या नहीं, या पिछले लाइफ में, Past Life में आप दोनों एक दूसरे के क्या थे, क्या आप दोनों की मिस्टेक्स थी और आप दोनों का सोल पर्पस क्या है, ये अगर जानना हो तो आप ASTROLOGY से जान सकते हैं। मैं आपको बता सकती हूँ, जस्ट आपको मैसेज करना है और अपनी दोनों की डिटेल्स भेजनी है, सिंपल। अब आगे बात करते हैं cosmic marriage की कि आप एक दूसरे की सोल को अनकंडीशनली लव करते हैं, ना कि फिजिकली। आप कैसे भी दिखते हो या आपका पार्टनर कैसा भी दिखता हो, कितनी भी बुराइयां हो, फिर भी अनकंडीशनल लव करते हैं, क्योंकि आप एक दूसरे की सोल को Past Life से जानते हैं, बल्कि पिछले कई जन्मों से आप दोनों एक दूसरे के साथ हैं। cosmic marriage में ट्रू लव की हर क्वालिटीज होती हैं। It is free from all kinds of materialism. तो क्या साइंस हैं कि cosmic marriage के, या फिर ये कहें कि twin flame sacred marriage के क्या साइंस हैं? जैसे पहला साइन है, आप एक दूसरे की आंखों में रिफ्लेक्शन देखेंगे अपना ही। दूसरा, किसी भी तरह की इनसिक्योरिटी नहीं फील करेंगे। तीसरा, दोनों एक दूसरे में कंप्लीट ट्रस्ट करेंगे। चौथा, एक फीलिंग्स, एक फीलिंग कि दोनों मैनी लाइफ टाइम से मिले हुए हैं। ये आपको फीलिंग्स भी हैं और आप दोनों में से किसी एक ने एक दूसरे के साथ ज़रूर कहा है ये बात जानते हुए या अनजाने में कि मुझे लगता है कि हम पिछले कई जन्मों से साथ हैं और एक दूसरे को जानते हैं। ऐसा डायलॉग या तो आपने सुना है या आपने ही अपने ट्विन फ्लेम से या अपने पार्टनर से कहा है, क्योंकि आपकी ऑलरेडी cosmic marriage हो चुकी है। पांचवा साइन, हर पर्सपेक्टिव से ये रिश्ता जेन्युइन लगता है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जेन्युइन लगता है।
सिक्स्थ साइन यही है कि दोनों तरफ से इस मैरिज को सक्सेसफुल बनाने की कोशिश लगी रहती है। अगर ऐसा ही है तो आप कॉस्मिक मैरिज में हैं या twin flame sacred marriage आपकी ऑलरेडी हो चुकी है, चाहे इस थ्री डी लाइफ में आप अभी तक unmarried हैं। सेवेंथ साइन ये है कि this connection is deep and not superficial, जैसे कि दिखाई देता है आजकल की सारी दुनिया में क्या सब एक दूसरे के पैसे के पीछे भाग रहे हैं, अट्रैक्शन के पीछे भाग रहे हैं, नेम फेम के पीछे भाग रहे हैं और तब शादी करते हैं। ये शादी को एक पैकेज बना दिया गया है कि भाई आपका एनुअल पैकेज कितना है, मेरा एनुअल पैकेज इतना है, चलो जी दोनों मिलकर इतना इतना पैकेज इकट्ठा कर लेंगे और फिर ये करेंगे और फिर वो करेंगे। प्यार कहाँ चला जाता है? साइड में हो जाता है। ये वाला वो कनेक्शन है ही नहीं। एट्थ साइन ये है कि इसमें किसी भी तरह का झूठ होता ही नहीं है। छोटा मोटा अगर है भी, क्योंकि कुछ चाइल्डहुड वुंड्स के कारण, कुछ सोशल लेयर्स के कारण, कुछ हमारे Past Life के नेगेटिव कर्मास के कारण और इस लाइफ के जो आम, संचित कर्मास हैं वो नेगेटिव कर्मा हैं, तो उसके कारण हम झूठ बोलना सीख जाते हैं। नाइन्थ साइन यही है कि कॉस्मिक मैरिज में अनफुलफिल्ड प्रोमिसेस होते ही नहीं हैं। प्रॉमिस किया है तो उसे फुलफिल किया ही जाएगा। Twin flame sacred marriage में किसी भी तरह की कमिटमेंट एंड वोज की ज़रूरत ही नहीं पड़ती कि हाँ मैं तुमसे वादा करता हूँ या वादा करती हूँ। हम जैसे हैं वैसे ही एक दूसरे को स्वीकार करना पसंद करते हैं। 5D में ऑलरेडी कॉस्मिक मैरिज होना या ऑलरेडी मैरिज होना कॉस्मिक मैरिज ही है, और 3D में अपने ही ट्विन फ्लेम से मैरिज होना twin flame sacred marriage है। बहुत बार अरेंज्ड मैरिज के कई सालों बाद पता चलता है कि हम ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, और अगर आपने इस जर्नी को एक्सेप्ट किया, सरेंडर किया, सेल्फ लव किया, सेल्फ रिस्पेक्ट में आए, क्रिएटिव साइड पर अपना काम कर रहे हैं और स्पिरिचुअल ग्रोथ पर लगातार कंसंट्रेशन बना हुआ है आपका, फुली कंसंट्रेटेड है, तो आप इस 3D में भी इस पवित्र बंधन को पा लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। बजाय कि आप ये नहीं सोचेंगे कि ओ क्या फ़ायदा हुआ, कॉस्मिक मैरिज तो है, इस जीवन में तो मैरिज नहीं हो सकती, अभी तो हम किसी और से हैं या मेरी किसी और से होने वाली है, फिर क्या फ़ायदा और ये वो। फ़ायदा नुकसान कुछ भी नहीं है, आप दोनों एक दूसरे के हैं जब आप ये अच्छी तरह से जानते हैं और अनकंडीशनल लव शब्द का यूज़ करते हैं तो इसमें कंडीशंस क्यों लगा रहे हैं? यहाँ कंडीशंस आएँगी ही नहीं। अगर आप रियली आप उनसे डीपली अनकंडीशनली लव करते हैं तो आप किसी भी तरह के कंडीशंस को नहीं लगाएँगे कि ऐसा करें, ऐसा होगा तब ये होगा, ऐसा होगा तब वो होगा। सो, ध्यान रखें अपना, अपने माइंड, बॉडी एंड सोल का।
God bless you all. Thank you so much.